कामे सुमिछ चरविर्मनी सिखा पदंस्मादियानी कामे सुमिछ चरविर्मनी सिखा पदंस्मादियानी धमपद पुप्फ बग्गो कथा गाथा नंबर 51-52 सावित्ती का जो जैत्वन बिहार है या जैत्वन मंदर है या जैत्वन जो सिखाने का साधना इस्थल है जहां भगवान बुद्ने जंगल साफ करके और सारा जैत्वन बिहार जो बनाया गया वहां पर धम का जब उपदेश दिया जाता था देशना दी जाती थी तो राजा पसेंडि यानि राजा परसेंड जीत आज के संस्कायद भासा में कहें हैं तो वो अक्सर वहां जया करते थे और अपना सारा सासन वो धम के प्राकर्टिक नियमों के अनुसारी सीखे थे तो राजा पसेंड जित जो आते थे उनके मन में ये जिग्यासा हुई कि उनकी दोनों जो पत्निया हैं वो भी धम सीखें तो घर में धम का वातावरन जाद अच्छा रहेगा उनको लाब होगा दोनों रानिया अपने दुख से जीते जी मुक्त हो जाएंगी ऐसा विचार जानकर उन्होंने भगवान बुद्ध से आगरे किया निविदन किया कि आप मेरी दोनों रानियों को धम सिखाएं भगवान बुद्ध ने कहा कि बुद्ध इंडिविजिल परसन को सिखाने के लिए नहीं जाते बगर मैं किसी ना किसी और जो टीचर हैं जो भिक्कू हैं उनको मैं भेज़ दूँगा और उन्होंने वहाँ आणन्द थेर की, आनन्द की डूटी लगाई आनंद वहां नियमित जाते थे और दोनों रानिया अपने सभी जितनी भी उनकी काम करने वाली वहां सेवी का थी उनके साथ बैठके धम को सीखा करती थे तो कि जो फेर होते हैं, जो सिखाने वाले होते हैं, जो टीचर होते हैं, जो अच्छे टीचर होते हैं वो इस बात को जानते हैं कि कौन सा इस्टुडेंट ज्यादा सीख रहा है और कौन सा इस्टुडेंट कम सीख रहा है एकी क्लास के अंदर टीचर एक जैसा सब को पढ़ाता है मगर सीखने वाले अलगलग तरह से ग्रन करते हैं तो उसने देखा कि राजा की जो एक राणी है वो तो धंब को बहुत अच्छी तरह से सीख रही है अभ्यास कर रही है और दूसी राणी का मन धंब सीखने में नहीं लग रहा है ऐसी चर्चा उन्होंने भगवान बुद्ध से कही कि भगवन जब मैं वहाँ सिखाता हूँ तो दोनों राणीों में ऐसा अंतर पाया गया तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही गाथा नमबर 51 इस पर कार है यथापी रुची रंग पुफंग वन वन्तंग ए गंधकंग ए वंग सुभासिता वाचा ए फला होती ए कुबबतो यथापी रुची रंग पुफंग यथापी का मतलब है जैसे यथा मानेज होता ना यथा का मतलब है जैसे और आपी का मतलब है अपी बाद में भी बन गया यानि जैसे भी या जैसे कोई या जैसे रूची रंग पुफंग रूची रंग पुफंग का मतलब है जिसमें पुफ के अंदर पुस्प के अंदर फूल के अंदर रूची हो बहुत जादा यानि कि वो रूची कर हो उसे देखने के लिए आदमी की जिग्या सा जाए बारा उसे ले या तोड़ के भी ले आए इतनी ज़्यादा रूची कर फूल हो वन वन तंग ऐ गंधकंग वन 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 तंग मैंने पहले ही बताया है वन का मतलब है रंग वन वन तंग का मतलब बहुत रंगदार बहुत सुन्दर ए गंधकंग ए गंधकंग का मतलब है ए गंधकवाला कि जिसके अंदर खुश्वू नहीं है यानि कि ऐसा फूल जो बहुत रंग बरंगा है बड़ा रूची कर है मगर उसके अंदर कोई भी खुश्वू नहीं है एवंग सुभासिता वाचा एवंग माने है जैसे सुभासिता वाचा सुभासिता भासन जो होता है उससे भासिता से भासन बना है भासन करें या भासिता सु माने अच्छा यानि कि जो अच्छा भासन होता है अच्छा बोला गया होता है सुभासिता वाचा यानि जो बात बहुत अच्छी तरह से बताई गई है सुभासित की गई है ए फला होती ए कुबतो ए फला होती ए फला का मतलब है वो फल दायक नहीं होती ए कुबतो ए कुबतो का मतलब है अगर वो ना परफॉर्म की जाए, ना भ्यास की जाए, ना की जाए ऐसा उन्होंने कहा इसका मतलब यह है कि वो फूल जो बहुत ज़्यादा गंगदार हो और बहुत ज़्यादा रुची कर हो जिसमें लोग उसकी तरफ खिचे चले आए मगर अगर उसके अंदर एगंदक है कोई गंद नहीं है, कोई उसके अंदर खुश्पू नहीं है तो उसका कोई फाइदा नहीं उस व्यक्ति के लिए जो उसकी तरफ दोड़के आ रहा है या जो उसको चाहता है या जो उसको अपने पास रखना चाहता है इसी प्रकार अगर बहुत अच्छा कोई वचन बताया गया है यानि बुद्ध का वचन या धम का वचन या संग का वचन या बहुत स्वस्ती बात है कोई ऐसी बात है जो मनुस्य के कल्यान के लिए है कल्यान कारी है ऐसा वचन ऐसी बात अगर बताई गई है बहुत अच्छी तरह से बताई गई है तो वो भी कोई फल नहीं देगी अगर उस बात पे चलाना जाए उस बात पे अब्यास ना किया जाए ऐसा भगवान बुद्ध ने बताया इसका मतलब ये हो गया कि कोई व्यक्ति है और वो डॉक्टर के पास जाए मरीज है बीमार है और डॉक्टर को अपनी सारी बीमारी बताए और डॉक्टर उसकी बीमारी देखकर जानकर पहचानकर उसको उस बीमारी के निदान की दवाई दे और वो उस दवाई को देख के रोज उसकी पूझा पाट करता रहे उसके आरती दूबती चलाता रहे उसको माथे पे रखके घुमता रहे उसको जेम में रखके सब को बताता रहे का देखो मेरे अंदर एतनी अच्छी दवाई है फनाने डॉक्टर से लेके आया फनाने डॉक्टर की दी सबसे महगी कमपनी की है और रोग भी बिलुकल बताया है मुझे यही रोग है और इसी रोग की यह दवा है और देखो अब यह दवा मुझे ठीक कर देगी ऐसा वो खूब अपने वाटसेप पे फोटो कीच कीच के डाले ऐसी खूब यूटूब बनाए ऐसा खूब वो अपना ब्लॉग लिखे सब को फोन करके चर्चा बताए और दवाई ना खाए तो वो कभी जिन्दगी में ठीक नहीं हो सकता वो कितनी ही चर्चा कर ले मर जाएगा ठीक इसी प्रिकार कोई भी बात अगर बताई जाए और उस पे अच्छी बात पे अगर अमल ना किया जाए तो वो लावदायक नहीं होगी एफला होगी ये ठीक ऐसे है जैसे भगवान बुद्ध जो मुख प्राप्ते जिन्होंने उस रास्ते पर चले जहां सुख शांती मिलती है जहां दुखों से दूर होती है और उन्होंने इसका अनुभव किया उस रास्ते को जाना पहचाना खोजा उस रास्ते को उन्होंने हजारों लाखों लोगों को बताया मगर जो लोग जहां तक चले वहां तक उसका फाइदा हुआ और जो लोग नहीं चले उसको बिल्कुल फाइदा नहीं हुआ और जो लोग पूरे रास्ते पचले उनको फाइदा हुआ इसलिए भगवान बुद्ध के इस मार को कहा जाता है कि जैसे ही चलोगे वैसे ही आपको फाइदा होगा एकाली को मतलब है कि इसमें समय नहीं लगता आप इधर चले नहीं उदर आपका फायदा हुआ नहीं यह है कथा गाथा नंबर 51 और जो 52 कथा है उसकी जो गाथा है वही सेम है 52 नंबर की जो कथा है वो इस परकार है यथापी रुचीरंग उफंग वलवंतन सुगंदखंग एवंग सुभासिता वाचा सफला होती कुबबतो दोनों ही जो गाथा है एक दूसरे के विल्कुल जोड़े में हैं यमक में हैं विलो में पहली वाली गाथा में यह था गया है कि अगर कोई फूल बहुत ज्यादा रंगदार हो और बहुत अच्छा रुची कर हो मगर उसमें गंदळ नहो सुगंद नहो तो वो बेकार है दूसरी गाता में ये सिर्फ एक सब्द बदला है कि एगंद की जगे सुगंद कर दिया है यानि कि कोई फूल है जो बहुत जादा रुचीकर है बहुत जादा गंद वाला है खुसु वाला है और बहुत जादा रंग वाला है एवंग सुभासिता वाचा सफला होती कुबबतो और ऐसे ही कोई अगर ग्यानी या कोई धम का वेक्ती या कोई भिकू या कोई भिकू नहीं अगर कोई अच्छी बात बताता है और उस पे कोई मनुष से चलता है तो वो फल दायक होती है सिर्फ इसमें दो सब्द बदले हैं पहली वाली गाथा में और इसमें सुगंदकंग और कुबबतो और वहाँ पर सुगंदक की जगे था ऐ गंदक और कुबबतो की जगे था ऐ कुबबतो और कोई अंतर नहीं है दोनों गाथा है सेम है कथा भी सेम है इसलिए जो दूसरी गाता है उसका एक सीधा सा जो समझ आती है वो इस तरह से आती है कि आपको बहुत अच्छी भूख लगी है और आपको खाने की जरूरत है और खाना आपके सामने आ गया और खाने को देखके आप बड़े खुश हो रहे हैं आपने अपने सारे रिस्दारों को उसका फोटो कीच के भीजा कि यह देखो मेरा खाना कितना अच्छा है कितना टेश्टी है कितना बढ़िया है उसकी स्मेल आपने ली जाव तरफ उसमें घूमें उसको सरपे उठा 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 के थाली को घूमने लगे नाशने लगे और आपने खाने को उठा के एक तरब मेज में रख दिया कि आप तो ये खाना इतना सुन्दर है इतना अच्छा है इतनी सुगंदित इसकी अच्छी है अब मैं इसको देख देख कर ही जिऊंगा अब मुझे खाने के आश्कता नहीं है तो आप अवस्य ही भूग से मर जाएंगे यानि खाना आपको खाएंगे तो ही आप जीएंगे उसी प्रिकार जो जितने भी वचन बताए जाते हैं जो बातें बताए जाते हैं धम में प्रक्टिस करने के लिए अगर आप उनकी प्रक्टिस नहीं करेंगे अभ्यास नहीं करेंगे तो आपको कोई फलनी होगा जैसे खाना खाने वाले को खुद लाव होता है दवाई खाने वाले को खुद लाव होता है वैसे ही जो अच्छी बातों का अभ्यास करता है उसको ही लाव होगा उसके रिस्तदारों को कोई लाब उससे नहीं हो सकता उसके पुत्र पुत्री को भी कोई लाब नहीं होगा सिर्फ उसी को होगा जो चलेगा इसलिए धम में सब को महत करनी पड़ती है धम ऐसा नहीं है कि कोई विक्ति ये कह जाए कि मैंने ये तुम्हें धम बता दिया है अब तुम्हारा लाब हो गया है सुनने से बताने से लाब धम में नहीं होता धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ओडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद अम सरेन गच्छामू तूधं सेनं गच्छामी अम सरेन गच्छामू अमम सेनं गच्छामी संगम सरेन गच्छामू तूधियं पी बुदधं सेनं गच्छामू तूधियं पी बुदधं सेनं गच्छामी दूतियंपी धम्मं मर्सेनु गच्छामू दूतियंपी धम्मं सर्नं गच्छामू दूतियंपी संगों सर्नं गच्छामू दूतियंपी सर्नं सर्नं गच्छामू ततियं पी बुद्धम सर्ण गच्छाम। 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 ततियं पी बुद्धम सर्ण गच्छाम।